Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another last minute revision video on financial accounting for TYBCOM semester 5 KT students. तो आज हम KT students के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि अभी आपको लास्ट फाइनल टच कैसे देना है, क्या-क्या चीजों के ऊपर आपको कॉन्सेंट्रेट करना है, कैसे फाइनेंशियल अकाउंटिंग की केटी जो है वो आप क्लियर कर पाएंगे, वो सारे चीजों के ऊपर फोकस करते हैं। एक ओवरऑल, अ, कौन से ऐसे टॉपिक्स है जो आपको अभी Last Minute में पढ़ के जाने हैं जिसके बेसिस पे आपकी अभी केटी क्लियर हो सकती है। तो मैंने काफी सारे सेशंस आपको ऑलरेडी प्रोवाइड किए हैं, तो अगर आप पहली बार इस वीडियो के बेसिस पे इस चैनल के साथ जुड़ रहे हो तो इस चैनल पे आपको last minute revision related videos मिलते रहते हैं। Last minute revision with RSM का ऐप भी डाउनलोड करना ना भूले, वो भी डाउनलोड कर ले और अपने जूनियर्स को भी, जो आपके जूनियर्स है उनको भी ये लिंक शेयर करें ताकि आने वाले टाइम में उनको भी इन वीडियोस से हेल्प हो पाए। तो ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा चलते हैं एग्जैक्टली कि आपको आज के जो फाइनेंशियल अकाउंटिंग के पेपर है, तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग के पेपर में आपको कैसी चीजों के ऊपर फोकस करना है, ताकि पहला तो हमारा मेजर गोल, मेजर ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि केटी कैसे क्लियर हो। देखो सबसे पहले तो ऑब्जेक्टिव्स है। अगर हम ऑब्जेक्टिव्स की बात करें तो ऑब्जेक्टिव्स यूजुअली, आ, जो भी ऑब्जेक्टिव्स आपको पूछे जाते हैं वो कहीं ना कहीं आपके चैप्टर के बेसिक्स या थियोरी से पूछे जाते हैं। तो अगर आपने थियोरी पढ़ा होगा तो आपको ये बेसिक ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम्स जो है वो नहीं होने वाली है। तो इसीलिए आपको यूजुअली थियोरी पे ज्यादा फोकस करना था। लेकिन अगर अभी, अभी तक आपने अगर कोई भी थियोरी नहीं पढ़ी है तो प्रीवियस ईयर के पेपर्स की थियोरी पढ़ ले। और प्रीवियस ईयर के पेपर्स कहाँ पे मिलेंगे, last minute revision with RSM का ऐप डाउनलोड करना ना भूले, वहां पे सारे पेपर्स आपको फ्री में मिल जाएंगे। बेसिकली अगर हम, अ, चैप्टर की बात करें कि कौन से ऐसे टॉपिक्स है जिसके ऊपर क्वेश्चंस आएंगे और जिसके बेसिस पे आपको, अ, आंसर्स करने हैं, अगर उसकी बात करें तो सबसे पहला जो चीज है, सबसे पहला चैप्टर जो है, that topic is very very easy, investment accounting. लेकिन बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम्स लगता है because आपने इसकी प्रैक्टिस नहीं की है। तो 2 से 3 क्वेश्चंस भी आप अगर टाइम पे देखते गए तो अकॉर्डिंगली आपको ये सारे जो क्वेश्चंस होंगे उसमें भले आपके सारे क्वेश्चन सही नहीं आएंगे, लेकिन आपके जितने भी क्वेश्चंस आप सॉल्व करोगे या जितना भी आप एग्जाम में अभी क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हो उसमें आपको पोस्टिंग के मार्क्स मिल सकते हैं। तो एक्स इंटरेस्ट क्या है, कम इंटरेस्ट क्या है, परचेज या सेल का वर्किंग नोट कैसे बनाने का, लास्ट लास्ट जो सेशन मैंने आपको दिया था उसमें हमने जो लास्ट केटी का पेपर हुआ था, मतलब जो लास्ट पेपर हुआ था जिसमें आपको केटी लगा है, वो पेपर का भी क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करके दे दिया है, तो वो भी आप देखना ना भूले। सब कुछ अवेलेबल है, देखना ही है सिर्फ, अगर प्रॉपरली देखोगे तो पास हो जाओगे। इसके बाद इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग की थोड़ी बहुत पोस्टिंग कर ली आपने, अगर आपको पूरा चैप्टर आता है तो वेल एंड गुड, और अगर नहीं आता है तो थोड़ी बहुत पोस्टिंग कर लेना।
उसके बाद हम चलते हैं ऐसे टॉपिक के ऊपर जिसमें हर बार क्वेश्चन सेम टाइप के आते हैं and that is internal reconstruction. Internal reconstruction की अगर बात करें तो देखो शेयर कैपिटल रिड्यूस, दस रुपए का शेयर आठ रुपया हो गया, दस रुपए का शेयर दो रुपया हो गया, हंड्रेड का शेयर ट्वेंटी हो गया। This is called as reduction in the share capital. बहुत सिंपल एंट्री होता है, equity share capital to equity share capital to capital reduction. अगर आपको ये भी नहीं आता है, चैनल पे जाइए, सब कुछ प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, प्रॉपर चीजें अवेलेबल है, प्रॉपर चीजें आपको मिलने वाली है, तो वहाँ पे जाके आप सारी चीजें जो है। सो internal reconstruction का जो चैप्टर है उसमें equity share capital reduce, preference share capital reduce, ऐसे दो टाइप के क्वेश्चंस, ये दो टाइप के एंट्रीज नॉर्मली पूछी जाती है, तो वो ध्यान रखें। उसके साथ अगर असेट्स और लाइबिलिटीज रिडक्शन, असेट्स का रिडक्शन, असेट्स का रिवैल्यूड, अगर असेट्स का वैल्यू बढ़ जाएगा तो आपके लिए प्रॉफिट हो जाएगा, कैपिटल रिडक्शन क्रेडिट करना है, असेट का नाम डेबिट करना है। और अगर असेट का नाम, असेट का वैल्यू अगर रिड्यूस हो जाएगा, डेप्रीसिएशन होगा, तो उसमें आपको क्या करना है, कैपिटल रिडक्शन डेबिट करना है, असेट का वैल्यू क्रेडिट करना है। अभी मेजर सिंपल गोल हमारा पर्पस ये होना चाहिए कि किस तरीके से चालीस मार्क्स हमको मिल पाए, किस तरीके से हमको इतने मिनिमम मार्क्स मिल पाए कि ये केटी जो हमको लगा है जिसमें हमने ध्यान नहीं दिया था सेमेस्टर फाइव में, तो वो क्लियर होने के लिए ये सारे पॉइंट्स है। पेपर को ब्लैंक ना रखें, सारे के सारे पॉइंट्स को ध्यान से पढ़ के अटेम्प्ट करने का ट्राई करें। पेपर में ब्लैंक रखोगे तो कोई भी स्कोप नहीं है मार्क्स मिलने का, लेकिन अगर आपने थोड़ी बहुत भी चीजें उस चैप्टर से रिलेटेड सही कर ली तो आपको फिर कोई प्रॉब्लम्स उस चैप्टर से रिलेटेड जो है वो नहीं होने वाला है। तो internal reconstruction में ये कॉमन एडजस्टमेंट्स होते हैं, हमेशा आते हैं। अगर आपको अभी तक भी नहीं आता है, अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरा कुछ भी पढ़ाई नहीं हुआ, चैनल में जाइए, internal reconstruction फाइनेंशियल अकाउंटिंग का प्लेलिस्ट है, उसमें एक दो से तीन वीडियो भी आप अगर देख के जाओगे तो आपको ये एडजस्टमेंट्स जो है किस कैसे सॉल्व करने हैं वो भी मिल जाएँगे। इतना सब प्रोवाइड करके रखा है, फिर भी अगर आप नहीं करेंगे तो फिर कैसे क्लियर होगा केटी, ये ध्यान रखें, बहुत इंपॉर्टेंट चीज। सेकेंड चैप्टर internal reconstruction, इतनी सारी चीजें हैं, हर क्वेश्चन में रिपीट होती है, इसके बिना internal reconstruction का चैप्टर कंप्लीट नहीं है। तो शेयर कैपिटल का रिडक्शन, प्रेफरेंस शेयर कैपिटल का रिडक्शन, असेट्स का रिवैल्यूएशन, असेट्स कम होना या असेट्स बढ़ना, तो उसके बेसिस पे आपको एंट्रीज करनी है। लेजर भी पूछते हैं, बैलेंस शीट भी पूछते हैं, लेकिन पहले बेसिक बेसिक चीजों करोगे तो लेजर और बैलेंस शीट आपके सही आएँगे। ये हो गया आपका चैप्टर internal reconstruction. तो एक हो गया हमारा इन्वेस्टमेंट अकाउंटिंग, दूसरा हो गया internal reconstruction, तीसरा चैप्टर है जो वर्किंग नोट्स के ऊपर डिपेंड है। अगर आपने इसके कंडीशंस फॉलो करके प्रॉपरली इसके रूल्स फॉलो करके अगर सही तरीके से कैलकुलेशन कर लिया तो journal entry will be very easy for you. Chapter का नाम है buy back of shares.
बायबैक में आपको दो टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, एक तो आपको फेस वैल्यू दिया है, दूसरे में आपको फेस वैल्यू नहीं दिया है। आजकल वो लोग एडजस्टमेंट में इन्वेस्टमेंट सोल्ड या कोई भी असेट सोल्ड का एडजस्टमेंट्स डालते हैं, जिसके बेसिस पे हमको प्रॉफिट या लॉस पी एंड एल में ऐड करना पड़ता है, जो हमारा एक फ्री रिजर्व है। तो कैसे करने का, क्या करने का, पूरा क्वेश्चन सॉल्व करके दे दिया है। तो ये सारी चीजों के ऊपर फोकस करें। अभी ऐसा ना हो कि लास्ट मोमेंट में कंफ्यूजन में है, ऐसे ही जा रहे हैं जैसे लास्ट टाइम गए थे, वैसा ना करे। जितनी सारी चीजें हैं वो भी अगर करके जाओगे, देखो 40 मार्क्स 100 में से लाना बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत डिफिकल्ट भी नहीं है, इजी है। लेकिन अगर ये तरीके से करके जाओगे तो आपको 40 मार्क्स इजीली आ जाएंगे, उससे ज्यादा ही आएंगे लेकिन कम नहीं आएंगे अगर आप इस तरीके से प्रिपरेशन करोगे। ये तीन चैप्टर ऐसे है, फिर एक चैप्टर आता है फाइनल अकाउंट्स। अब ये फाइनल अकाउंट्स की अगर बात करें तो फाइनल अकाउंट्स में किसी भी बच्चे को जीरो मार्क्स कभी मिल ही नहीं सकते। द रीजन, अगर आप फॉर्मेट बनाओगे, अगर आप फॉर्मेट में कुछ ना कुछ प्रेजेंटेशंस भी करके आओगे ना, जैसे डेटर्स हमको पता है कि असेट में आता है, या इन्वेंट्रीज हमको पता है स्टॉक है, फिक्स असेट्स हमको पता है फिक्स असेट्स है, तो फिक्स असेट्स में लिखने का। अगर करंट असेट्स तो स्टॉक है, इन्वेंट्रीज है, बिल्स रिसीवेबल है, ये सारे हैं। इसका मतलब क्या है कि अगर आप ये सारी चीजों को पोस्टिंग भी करके आओगे तभी भी मार्क्स मिलेगा। तो ये भी नहीं करना, पोस्टिंग भी नहीं करने की वजह से फिर केटी क्लियर नहीं होगी। तो ये फोकस करें। और उसके बाद देखो लास्ट में तो आपका शॉर्ट नोट्स आता है। अब आ, मुझे किसी ने कमेंट किया था कि यही शॉर्ट नोट्स पढ़े क्या, जो मैंने कुछ शेयर किए थे शॉर्ट नोट्स। देखो मैंने जो आपके साथ शॉर्ट नोट्स शेयर किए थे तो प्रीवियस ईयर के पेपर्स में आए थे। अभी आप कुछ भी पढ़ के नहीं जाओगे, इसका मतलब आप हंड्रेड परसेंट आपकी प्रोबेबिलिटी है कि आपको आएगा ही नहीं कुछ। लेकिन एटलीस्ट आपने इतने सारे शॉर्ट नोट्स अगर पढ़ के गए जो हमने लास्ट प्रीवियस ईयर के पेपर्स में देखे होंगे, तो एटलीस्ट उसमें से दो तीन भी शॉर्ट नोट्स आ गए या दो शॉर्ट नोट्स भी आ गए, तभी भी आपके पास एक एडवांटेज है बाकी के लोगों के कंपैरिजन में। और वो सारे चीजों का पढ़ने से, वो सारे शॉर्ट नोट्स पढ़ने में ना सिर्फ शॉर्ट नोट्स में आपको फायदा मिलने वाला है, ऑब्जेक्टिव्स में भी बेनिफिट मिलेगा, बिकॉज थियरी अगर क्लियर होगा तो ही ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर सकते हैं। तो ये इतने चीजों के ऊपर फोकस करें। जिनको भी डर लग रहा है कि कैसे क्लियर होगा, क्या होगा, किस तरीके से करना है, ऑलरेडी बहुत सारी चीजें मैंने आपके साथ शेयर की थी, फिर भी अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी जितनी चीजें बताई वो भी रिवाइज कर ले, और सब कुछ अवेलेबल है ऐप के ऊपर जाइए, क्वेश्चन पेपर्स मिल जाएंगे, वीडियोस देखिए, प्लेलिस्ट शेयर करके रखा था, everything I have shared with you all. Now let's attempt the paper properly, try to attempt full paper. एक चीज याद रखना, पेपर अटेम्प्ट किए बिना अगर भाग गए तो हंड्रेड परसेंट चांसेस है फेल होने के। लेकिन अगर पूरा पेपर अटेम्प्ट करोगे, जितनी चीजें आती है उतनी अटेम्प्ट करोगे तो हमारे पास होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। इसलिए आपको ध्यान रखना है, पूरा पेपर अटेम्प्ट करना है, ब्लैंक नहीं छोड़ना है। थियोरी जो भी आता है, जितना भी आता है, जितने भी पॉइंट्स आपने पढ़े हैं उसके रिलेटेड उस थियोरी में आपको लिखना है। बिकॉज अगर लिखेंगे तो एटलीस्ट आधा मार्क, एक मार्क, दो मार्क तो मिलेगा, उसके बेसिस पे आपके चालीस मार्क्स होने के चांसेस ज्यादा है। बिकॉज मेरा अभी मेजर ये पर्पस नहीं है या मेजर इंटेंशन नहीं है कि आपको सौ में से नाइन्टी मार्क्स कैसे मिले, एटी मार्क्स कैसे मिले।
वो सब तो हमने सेम फाइव में देख लिया। अभी मेजर हमारा ये पर्पस या इंटेंशन होना चाहिए कि किस तरीके से हमको केटी जो है वो क्लियर करना है। आई होप कि ये सारी चीजें आपको क्लियरली समझ में आए होगी। अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर ले, बिकॉज आगे भी आपको वीडियोस मिलने वाले हैं। फ्यूचर में एमकॉम वगैरह कुछ करोगे आप तो मिलेंगे। और अपने जूनियर्स के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूले, ताकि आप में से किसी को अगर ये वीडियो लेट मिला तो आपके जूनियर्स को इसका फायदा हो सके। चैनल को जितना हो सके उतना शेयर करें। एक अच्छे वे पे last minute revision related videos आपको इस चैनल पे मिलते रहते हैं। Thank you very much and wish you all the best for your KT. Hope कि आप जितने लोग आज केटी की एग्जाम दे रहे हैं सबकी केटी क्लियर हो जाए। Wish you all the best. Thank you very much. Bye bye, take care.